तो चलिए स्टार्ट करते हैं न्यू चैप्टर। चैप्टर का नाम रेशो। रेशो का मतलब क्या होता है पहले ये समझ लेंगे, उसके बाद हम देखेंगे कि इसके अंदर क्या-क्या टॉपिक्स हम कवर करने वाले हैं। अगर मैं रेशो का मतलब बताऊं तो रेशो इज आ एक टूल है। ये क्वेश्चन आता है कि फाइनेंशियल एनालिसिस के क्या-क्या टूल्स होते हैं। अब टूल से आपको क्लियर होना चाहिए, टूल्स का मतलब कुछ ऐसा हमारे पास, अ, मान के चलते हैं कि पॉइंट है जिससे इजीली खुल जाए। जैसे कि मान लो आप किसी नट बोल्ट को अगर हाथ से खोलने की कोशिश करें तो नहीं खुलेगा, लेकिन उसी का एक चाबी होता है, उससे आप प्लास से अगर खोलो या चाबी से तो इजीली खोल सकते हो। तो प्लास या चाबी क्या है? टूल। तो प्लास या चाबी ने आपका क्या करा, काम के काम को क्या कर दिया, आसान कर दिया, ठीक है ना। सेम फाइनेंशियल एनालिसिस के फाइनेंशियल स्टेटमेंट, फाइनेंशियल स्टेटमेंट का मतलब बैलेंस शीट और प्रॉफिट एंड लॉस, इसको अच्छे से एनालिसिस करने के लिए भी कुछ टूल्स हैं, जिसमें से one of the most important tools है हमारा ratio analysis. हमारा कैश फ्लो, ratio analysis के अलावा कंपैरेटिव स्टेटमेंट भी है और भी है, लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या है हमारा ratio analysis. सर टूल का मतलब क्या है? जैसे अगर मैं दो साल का आपको डेटा दूं ना, सपोज करो मैं आपको डेटा देता हूं 2010 का और 2000, मैंने काफी पुराना डेटा ले लिया 2011 का, ठीक है ना। मान लो मैंने यहां पे बताया कि कुछ सेल्स का मैं डेटा दे रहा हूं आपको, मैंने कुछ ऐसा दिया कि पिछले साल सेल्स ये था और अगले साल का सेल्स हमारा ये है। तो आप ना क्विकली रिस्पॉन्ड नहीं कर सकते, हुआ क्या ये नहीं बता सकते। मैंने बोला भैया ये सेल था, ये सेल था, तो आपको टाइम भी लगेगा, कैलकुलेशन भी करना पड़ेगा। अगर कैलकुलेशन की नॉलेज नहीं है तब भी आप जजमेंट बड़ी डिले लोगे। लेकिन मैं बोलूं मेरा सेल्स अगर मान लो 20% से बढ़ गया है, मैंने बोला हमारा सेल्स जो है वो 20% से बढ़ गया, तो आपका रिस्पॉन्ड क्विकली होगा, अच्छा पिछले बार का 100 होगा तो इस बार 120 होगा। उसी के हिसाब से आप कंपनी का क्या मान लोगे, ग्रोथ कैसा चल रहा है। खर्चा मेरा डबल हो गया है तो उसी से पता कर लोगे 100% बढ़ गया है। तो ये क्या है, एक तरीके से देखो मैंने इस तरीके से दिया तो बड़ी कठिनाई हो रही थी कि कंपैरिजन करने में, तो एक टूल परसेंटेज के टर्म्स में मैंने आपको दे दिया जिससे आप क्विकली वेरी शॉर्टली आप रिव्यू कर पाए कि भाई हमारे फाइनेंशियल स्टेटमेंट के साथ क्या हो रहा है। समझे बात आप? तो सिंपल सा चैप्टर है एकदम, कुछ फॉर्मूलेज है, लेकिन फॉर्मूलेज कहने का एक्चुअल आप उसे देखोगे तो कोई फॉर्मूला याद भी नहीं करना होता, फॉर्मूला कैसे बनता है वो भी देखेंगे हम। सिंपल सिंपल जिस तरीके का नाम है उसी से वो पॉइंट्स डिवाइड हो जाता है। तो सर हम इस टूल को जब एनालिसिस करेंगे तो क्या-क्या हम किस किस, ये तो परसेंटेज में बताया, तो हम जब कभी भी टूल्स को फाइंड करेंगे ना, हो सकता है रेशियो में निकले वो, हो सकता है टाइम के अंदर आंसर आए और हो सकता है परसेंटेज में आंसर आए, तो तीन तरीके से आंसर आ सकता है आपका। आपको अगर रेशो भी दे दिया जाए ना वन इज टू वन, तो आप इजीली पता कर सकते हो आधा आधा है भाई ये, ठीक है। टाइम में अगर दे दूं ना थ्री टाइम, तो आप पता कर लोगे तीन गुना है इसका ये। तो बेसिकली इस चैप्टर के अंदर हम क्या सीखेंगे, लिक्विडिटी रेशियो सीखेंगे, एक, एक सॉल्वेंसी रेशियो सीखेंगे, एक एक्टिविटी रेशियो सीखेंगे, एक प्रॉफिटेबिलिटी रेशियो। ये हेडिंग है। अगर आप लिक्विडिटी रेशियो सीखते हो, अल्टीमेटली हम फाइनेंशियल स्टेटमेंट की बात कर रहे हैं। फाइनेंशियल स्टेटमेंट में क्या क्या होता है, मैं सिंपल बोलूं आपसे फाइनेंशियल स्टेटमेंट में क्या क्या होता है, तो बोलोगे सर एक होता है प्रॉफिट एंड लॉस और दूसरा balance sheet. Profit and loss, trading balance sheet जो भी है, यही है ना। नाउ इन सभी को अच्छे से आप कंपेयर कर पाओ एक दूसरे को, आप इस खर्चे को इनकम से कंपेयर कर पाओ, लाइबिलिटी को एसेट से कंपेयर कर पाओ, या कोई एसेट्स को किसी खर्चे या इनकम से कंपेयर कर पाओ, तो इससे क्या बोला जाएगा, एक टूल तो पता होना चाहिए कंपेयर करने के लिए। तो हम इसे ईच एंड एवरी कंपोनेंट्स को कंपेयर करेंगे। अगर आपको लिक्विडिटी रेशियो जानना है तो आपको अच्छे से पता होना चाहिए current assets and current liability. यानी जब आप लिक्विडिटी रेशियो सीखोगे ना, तो आप करंट एसेट्स और करंट लाइबिलिटी के बीच में क्या रिलेशन है और क्या कंपैरिजन है अच्छे से सीख जाओगे। यानी बैलेंस शीट के कुछ पार्ट्स तो हमने सीख लिया, एक एसेट्स और लाइबिलिटी को कंपेयर करा। सॉल्वेंसी रेशियो में पता है आप सीखोगे तो आप शेयर होल्डर फंड, मेरे हिसाब से आपके लिए नई बात नहीं है अब शेयर होल्डर फंड आपको पता होगा शेयर होल्डर फंड में क्या क्या आता है, शेयर कैपिटल आता है, रिजर्व एंड सरप्लस आता है और शेयर वारंट आता है, याद है ना। तो शेयर होल्डर फंड के बारे में सीख जाओगे, यहां पे कंपैरिजन होगा, आपको नॉलेज, आपको किस किस का कंपैरिजन होगा, share holder fund and long term डेप्ट, जिसको नॉन करंट लाइबिलिटी बोल देते हैं, सिंपल नॉन करंट लाइबिलिटी, ठीक है ना। तो आपको अच्छे से पता है कि भाई साहब बैलेंस शीट के अंदर तो तीन ही चीज होता है, एक शेयर होल्डर फंड होता है, एक नॉन करंट लाइबिलिटी होता है, है ना। तो भाई इसका तो कंपैरिजन हो ही चुका है, कहां पे कंपैरिजन कर लिया था, पहले वाले रेशियो में। इन दोनों का यहां सीख गए, यानी लाइबिलिटी खत्म हो गया। अभी एसेट्स और एसेट्स का भी यहां पे और एसेट्स पे लिख दूं, और थोड़ा सा आपको एसेट्स के बारे में भी बताया जाएगा। एसेट यानी ये दोनों रेशियो जो है वो किसके आसपास घूम रहा है, बैलेंस शीट।
अगर ये दोनों एक्टिविटी आप कर लेते हो तो किसके बारे में अच्छे से नॉलेज हो जाता है, बड़े डिटेल नॉलेज वो हो जाता है हमें बैलेंस शीट के ईच कंपोनेंट्स के बारे में हो जाता है, ठीक है ना। अब बात आती है एक्टिविटी रेशो। एक्टिविटी रेशो के अंदर आप क्या सीखोगे, आप जितने भी प्रॉफिट एंड लॉस के आइटम होते हैं उसमें से एक्टिविटी में मेजर जो पार्ट होता है ना वो होता है हमारा सेल्स और परचेज से रिलेटेड, क्योंकि बहुत सारे आइटम है। तो यहाँ पे हम कंपैरिजन सीख जाएँगे और ज्यादातर ज्यादा यूज होगा सेल्स परचेज, ऑल्दो और चीजें भी हैं लेकिन मेजर सेल्स और परचेज यानी ट्रेडिंग का पार्ट। एक तरीके से इन शॉर्ट कह दूँ, अगर ग्यारहवीं क्लास आपको याद है तो ट्रेडिंग अकाउंट बनाते थे तो पूरा ट्रेडिंग अकाउंट का एनालिसिस यहाँ सिखाया जाता है। अब क्या बच गया हमारे पास, बैलेंस शीट खत्म हो गया, ट्रेडिंग भी खत्म हो गया, बचा क्या, P and L. P and L को यहाँ सिखाया जाता है। जितने भी प्रॉफिटेबिलिटी रेशियो में जितने भी प्रॉफिट एंड लॉस से रिलेटेड इंफॉर्मेशन है वो कहाँ सिखाया जाएगा, प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर डिस्कशन किया जाएगा। तो हर किसी का, तो देखो इस तरीके से हमने पूरे बैलेंस शीट को एनालिसिस कर लिया, पूरे प्रॉफिट एंड लॉस को भी एनालिसिस कर लिया, है ना। तो सर अब आंसर की भी बात कर लें, तो आंसर की बात करें तो इसका आंसर जो आएगा ना ऑलवेज, इसका आंसर आएगा इस टू में, अनुपात में आएगा, ठीक है। इसका आंसर भी आएगा इस टू में, जैसे two is to one, three is to two, two जो भी आ जाए, वट एवर आ जाए, इस टू यानी अनुपात में। इसका आंसर आएगा हमेशा टाइम में। एक्टिविटी रेशियो का आंसर किसमें निकलता है, टाइम में, और इसका आंसर निकलेगा हमारा परसेंटेज में, ठीक है ना। इंपॉर्टेंट कौन सा है, सारा ही इंपॉर्टेंट है। कोई भी क्वेश्चन पूछा जैसा सात नंबर का है तो कैसे भी पूछा जा सकता है, रिवर्स भी पूछा जा सकता है, और कि आप आंसर से क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है, क्वेश्चन से आंसर भी पूछा जा सकता है यहाँ पे, ठीक है ना। अब हम आज जो कंप्लीट कर लेंगे ना वो कर लेंगे हम लिक्विडिटी रेशियो। लिक्विडिटी रेशियो को जानने के लिए आपको करंट एसेट्स और करंट लाइबिलिटी की नॉलेज होनी चाहिए। बाकी ये तीनों हम कंप्लीट नहीं करेंगे आज। आज जो हम कंप्लीट करने वाले हैं कौन सा रेशियो करेंगे हम, लिक्विडिटी रेशियो। और लिक्विडिटी रेशियो का एक और नाम है शॉर्ट टर्म सॉल्वेंसी रेशियो। देखो ये है सॉल्वेंसी रेशियो, तो ये है लॉन्ग टर्म सॉल्वेंसी रेशियो, लेकिन ये लिक्विडिटी रेशियो का एक और नाम है शॉर्ट टर्म सॉल्वेंसी रेशियो या वर्किंग कैपिटल रेशियो। इसका तीसरा नाम मैंने बताया वर्किंग कैपिटल रेशियो, ठीक है ना। तो फटाफट से चलिए हम स्टार्ट करते हैं लिक्विडिटी रेशियो। तो चलिए फर्स्ट रेशियो स्टार्ट करें। लिक्विडिटी रेशियो बोल लो, शॉर्ट टर्म सॉल्वेंसी रेशियो बोल लो या वर्किंग कैपिटल बोल लो, इन रेशियो को किस तरीके से इसके अंदर मेजरली दो पार्ट सिखाए जाएँगे आपको, और हमें दो पार्ट, दो तरीके का रेशियो इसके अंदर है। हर रेशियो के अंदर अलग अलग रेशियो, इसमें दो रेशियो मेजरली, एक है current ratio current ratio, और दूसरा है हमारा liquid ratio. Sir liquid ratio और भी नाम है इसके क्विक रेशो, और भी नाम है इसका एसिड टेस्ट रेशो।
तो कोई सा भी नाम आ जाएगा टाइप
आपके एग्जाम में कोई भी नाम दे दे, आपको नाम पता होना चाहिए कि भाई इसी की बात कर रहा है ये। अब ध्यान से देखो, liquid ratio और लिक्विडिटी रेशो में फर्क है। liquid ratio का मतलब ये एक अलग रेशो है, लिक्विडिटी रेशो तो पूरा एक बड़ा रेशो है, उसके अंदर का पार्ट होता है कौन सा ratio, liquid ratio. कई बार बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि एग्जामिनर पूछ लेता है लिक्विडिटी रेशो और वो सिर्फ liquid ratio निकाल के आ जाते हैं। जब आपसे लिक्विडिटी रेशो पूछा जाए ना तो आप दोनों निकाल के आएंगे। समझ में आई बात आपका? और liquid ratio पूछा जाता है तो सिंपल एक इसके अंदर फॉर्मूला है। फॉर्मूला कहता है कि जैसे आपको पता है कि यहां पे हम करंट एसेट्स और करंट लाइबिलिटी के बारे में सीखेंगे, तो यहां पे होगा क्या, current ratio का फॉर्मूला, current ratio को मैं बोलूंगा सी आर अब, ठीक है। current ratio का फॉर्मूला होता है is equal to current assets divided by current liability. और हर एक रेशो का ना एक आइडल रेशो होता है। आइडल रेशो क्या होता है हमारा कि भाई ये रेशो रहा ना तो कंपनी बहुत बेहतरीन काम कर रहा है, ये परसेंटेज निकल के आया ना तो मान लेंगे आपकी कंपनी की बहुत अच्छी परफॉर्मेंस है, उसे बोलते हैं आइडल रेशो। तो सेम इसका आइडल रेशो जो है वो आइडल रेशो है हमारा two is to one. Question पूछा जाएगा आपसे वाइवा में तो डेफिनेटली पूछा जाएगा, बताओ current ratio का आइडल रेशो क्या होता है, तो जवाब है सर current ratio का आइडल रेशो जो होगा वो होगा two is to one. Very simple. समझ में आई बात आपको? अब हमें समझना होगा सर करंट एसेट्स में क्या क्या आता है। ऑल्दो हमने थोड़ा बहुत देखा हुआ है करंट एसेट्स का पार्ट, फिर भी मैं लिख देता हूं। Current assets is equal to क्या क्या होगा बताओ, डेटर, जो जो मुझे याद आ रहा है simple simple word, common stock, और क्या हो सकता है प्रीपेड, और क्या हो सकता है बैंक का बैलेंस, और क्या हो सकता है कैश का बैलेंस, और भी हो सकता है शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट, और हो सकता है बिल रिसीवेबल एंड एक्सेट्रा। मैंने एक्सेट्रा लिख दिया। You know very well, balance sheet वाले टॉपिक में आपने देखा था ना क्या क्या होता है, जो हमने नोट्स टू अकाउंट्स में देखा था करंट एसेट्स के सारे वो पार्ट है। प्रोविजन फॉर टैक्स भी हो जाएगा, वो भी तो करंट, सॉरी एसेट्स की बात कर रहा हूं मैं, लाइबिलिटी बोल गया मैं, एसेट्स के अंदर। और बाकी था कैश एंड कैश इक्विवेलेंट था, इन्वेंट्री था, short term loan and advances था, सारा पार्ट यहां पे आ जाएगा। समझे बात? सेम अगर हम करंट लाइबिलिटी की बात करें, करंट लाइबिलिटी तो क्या क्या आ जाएगा यहां पे? आ जाएगा यहां पे क्रेडिटर, बिल्स पेबल, और क्या आ सकता है प्रोविजन फॉर टैक्स,
डिपेंड।
और क्या आ सकता है, और मैनी मोर आ सकता है आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस। मैं ईटीसी कर देता हूं क्योंकि उसको ज्यादा एक्सप्लेन करने का फायदा नहीं है, आपको पता है कि इसके अंदर क्या-क्या पार्ट्स आएंगे, है ना। हमें फॉर्मूले में रखना है करंट एसेट्स और करंट लाइबिलिटी, और हमारा आंसर आ जाएगा। और आंसर कुछ भी आ सकता है, लेकिन अगर टू इज टू वन आता है तो वो कौन सा रेशियो मान लेते हैं, ये कौन सा है हमारा आइडल रेशियो। सिंपल सी बात करें, समझ में आई यहां तक कोई परेशानी? तो आपको ना एक बैलेंस शीट दे देगा, बैलेंस शीट में से ढूंढ ढूंढ के करंट एसेट्स को इकट्ठा कर लेना है, और बैलेंस शीट में से ढूंढ ढूंढ के करंट लाइबिलिटी को इकट्ठा कर लेना है पहले, और यहां करंट एसेट्स लिखना है और करंट लाइबिलिटी। अभी क्वेश्चन जब स्टार्ट करेंगे तो हम देखेंगे और हमारा आंसर आ जाएगा। लेकिन कई बार एग्जामिनर आपको करंट एसेट्स और करंट लाइबिलिटी नहीं देता, लेकिन उसको निकालने का एक हिंट दे देता है, ठीक है ना। उस हिंट से भी हमारा करंट एसेट्स और करंट लाइबिलिटी निकाला जा सकता है। उसके लिए ना आपको एक बैलेंस शीट का बड़े डिटेल में हर बार मैं बताता हूं, एक बैलेंस शीट में बना देता हूं। सिंपल बैलेंस शीट नहीं, एक टेक्निक है जिसके अंदर आपको फॉर्मूला याद नहीं करना। फिर बैलेंस शीट, बैलेंस शीट में एसेट्स में ना याद रखना तीन बातें होती है और लाइबिलिटी में भी तीन बातें। टोटल बैलेंस शीट के अंदर ना छह पॉइंट्स होते हैं। लाइबिलिटी में तीन पॉइंट्स, एसेट्स में तीन पॉइंट्स। लाइबिलिटी में तीन पॉइंट्स कौन कौन सा होता है? एक होता है शेयर होल्डर फंड, एक होता है नॉन करंट लाइबिलिटी, एक होता है करंट लाइबिलिटी। एसेट्स में क्या क्या होता है? एक मान लेते हैं कि फिक्स एसेट्स, दो ही पॉइंट होता है, लेकिन तो हमारा करंट एक बैलेंस शीट है, इस बैलेंस शीट में हमारे एसेट्स में तीन कंपोनेंट्स लिखे हैं और लाइबिलिटी में कितने कंपोनेंट्स हो गए? तीन। अब आपको अच्छे से पता है कि ये दोनों टोटल के मामले में हमेशा क्या होता है? बराबर होता है। तो मैंने आपसे कहा कि जरूरी नहीं है एग्जामिनर आपको करंट एसेट्स और करंट लाइबिलिटी दे। अगर एग्जामिनर आपको ये दोनों चीजें दे दे और मान लेते हैं सपोज करो इसका टोटल दे दे तो आप ये निकाल सकते हो, ठीक है ना। आपने फॉर्मूला बनाना है तो बना लो, बाकी बैलेंस शीट अगर आपके माइंड में एक पिक्चर इमेज हो गया ना कि यहां यहां दे रखा है तो आप निकाल सकते हो। दूसरी मैं बात करूं, अगर इसका टोटल दे दूं और ये दोनों कंपोनेंट्स दे दूं तो क्या निकाला जा सकता है? करंट एसेट्स निकाला जा सकता है, ठीक है ना। अब एक बात और ध्यान रखना, इन दोनों पॉइंट्स को जब ऐड कर दिया जाता है ना, इन दोनों पॉइंट को जब इन दोनों को ऐड करेंगे तो इसे हम बोलते हैं कैपिटल एम्प्लॉयड। कैपिटल, तो ये भी हो सकता है आपको एग्जामिनर कैपिटल एम्प्लॉयड दे दे और टोटल एसेट्स दे दे। तो व्हाट इज टोटल एसेट्स क्या है? ये टोटल, इसको बोलेंगे टोटल एसेट्स। और अगर टोटल एसेट्स दे दूं और कैपिटल एम्प्लॉयड दे दूं और करंट लाइबिलिटी अगर मैं आपसे पूछ लूं तो मेरे हिसाब से समस्या नहीं होना चाहिए, क्योंकि आपको जब टोटल एसेट्स मिल गया और कैपिटल एम्प्लॉयड इन दोनों का टोटल मिल गया तो इजीली फाइंड क्या कर लोगे आप? करंट लाइबिलिटी। तो ये फॉर्मूले बनाना चाहो तो बन जाएंगे आपके सौ फॉर्मूले, लेकिन एक बार आपने ये चीजें देख ली ना, इनफैक्ट इसमें भी और इससे अगले वाले में भी बड़ा हेल्प देगा ये बैलेंस शीट। बस ये छह बातें आपको माइंड में एक तरीके से पिक्चराइज करके रखना है, समझे बात? आगे <coughs> और भी कोई कुछ बातें इसके अंदर ध्यान रखना है। एक आपको पता होना चाहिए जी वर्किंग कैपिटल क्या होता है। वर्किंग कैपिटल, वर्किंग कैपिटल होता है हमारा करंट एसेट्स माइनस में करंट लाइबिलिटी। अगर करंट एसेट्स में से माइनस कर दें करंट लाइबिलिटी तो called as a working capital. Working capital का मीनिंग देखो, वर्किंग मतलब क्या होता है? काम करना। काम करने के लिए जो पैसा चाहिए उसे बोलते हैं वर्किंग कैपिटल। और काम करने के लिए पैसा क्या चाहिए होता है? मान लो मेरे पास पांच हजार है और दो हजार मैंने कर्ज पे ले रखे हैं, तो अल्टीमेटली देखा जाए पांच हजार रुपए मेरे पास एसेट्स था और दो हजार मुझे कर्ज ही मिल जाता है, तो अल्टीमेटली मुझे तीन ही हजार तो चाहिए काम करने के लिए। हमेशा मेरे पॉकेट में तीन हजार हो तो बात बन जाएगी। तो वर्किंग कैपिटल क्या होता है? Current assets minus current liability. तो यहां पे एग्जामिनर अगर आपको वर्किंग कैपिटल दे दे और इन दोनों में से कोई एक कंपोनेंट दे दे तो कोई एक फाइंड किया जा सकता है। मान लो मैंने बोला वर्किंग कैपिटल सौ रुपए और करंट एसेट्स मेरा जो है या करंट लाइबिलिटी मेरा पचास रुपए है, तो बताइए करंट एसेट्स क्या होगा? तो सौ ये है, इधर आके डेढ़ सौ बन जाएगा। बड़े सिंपल बेसिक से फॉर्मूले नाइन्थ स्टैंडर्ड्स वाले जो आपने इक्वेशन वगैरह वाले सीखे हुए हैं, ठीक है ना। यहां तक कोई दिक्कत? यहां तक क्लियर है? अब liquid ratio की बात करता हूं मैं। liquid ratio का फॉर्मूला क्या होता है? liquid ratio बोल दूं या क्विक रेशियो, मैं इसको ज्यादा बोलूंगा क्विक रेशियो। फॉर्मूला होता है इसका Current asset minus current liability, और सॉरी डिवाइडेड बाय करंट लाइबिलिटी। क्या फॉर्मूला लिखा मैंने? Current assets minus divided by current liability.
Same ratio.
तो सेम ही हो गया ये, तो थोड़ा सा फर्क आता है इसमें। फर्क ये आता है, इसमें से माइनस कर देते हैं हम स्टॉक और माइनस कर देते हैं बस प्रीपेड एक्सपेंस। यानी इसका फॉर्मूला अगर मैं बोलूं ना तो होगा quick assets divided by, sir quick assets कैसे निकालते हैं बताओ? क्विक एसेट्स कैसे निकाला जाएगा बता सकते हो? क्विक एसेट्स करंट एसेट्स में से माइनस कर दें स्टॉक, ये लो फॉर्मूला बन गया ये तो, ठीक है ना। बस आपको मेमोराइज रखना है। तो ये क्या बन गया हमारा क्विक एसेट्स। सर अब एक बात बताओ, इन दोनों रेशो में डिफरेंस क्या है, current ratio और क्विक रेशो? देखो current ratio भी हमारा करंट एसेट्स और करंट लाइबिलिटी से रिलेटेड है, क्विक रेशो भी हमारा करंट एसेट्स और करंट लाइबिलिटी से ही रिलेटेड है, लेकिन यहां एसेट्स में चेंजेस आया। लाइबिलिटी देखो दोनों जगह क्या है, चेंजेस कहां आया? तो कुछ एसेट्स ऐसे होते हैं जो कि विद इन अ ईयर कन्वर्ट हो जाए ना कैश में, उसे करंट एसेट्स बोला जा सकता है। लेकिन कुछ एसेट्स ऐसे हैं जो कि तीन महीने के अंदर कैश में कन्वर्ट हो जाए, उसे क्विक एसेट्स बोला जाता है। समझे दोनों में फर्क? एक साल का नजरिया, एक साल से कम वाला नजरिया के लिए हम क्या बोलते हैं, करंट एसेट्स। लेकिन तीन महीने का जिसके लिए नजरिया रखा जाता है ना, क्विक एसेट्स। क्विक बोलो, देखो नाम देखो, लिक्विड, लिक्विड मतलब पानी के जैसा, मतलब बहुत जल्दी फैल जाना, कन्वर्ट हो जाना। एसिड्स, एसिड्स का भी मतलब यही है, बहुत जल्दी क्या होता है, स्प्रेड हो जाता है, वो बहुत जल्दी फैल जाता है। ऐसे ही आपका कौन सा है, क्विक एसेट्स। क्विक का मतलब बहुत क्विकली। तो सर करंट एसेट्स में से क्या ऐसे दो यही झंझट है कि स्टॉक और प्रीपेड ही क्या ज्यादा टाइम लेता है? बिल्कुल हाँ। स्टॉक आपने दुकान में देखा होगा एक्सपायर भी हो जाता है भाई, पड़ा पड़ा तो छह महीने भी हो जाते हैं, सात महीने भी हो जाते हैं। तो स्टॉक को माना गया है कि भाई इट मे बी, ऐसा नहीं बोल रहा कि हमेशा, it may be taking time more than three month, that's why यहां से क्या कर दिया हमने, सब्सट्रैक्ट कर दिया। प्रीपेड एक्सपेंस तो कभी कैश में कन्वर्ट ही नहीं होता। मैंने मान लो कि एक चाय वाले से दस रुपए का चाय था, आठ रुपए का चाय था, मैंने दस रुपए दिया, मैंने दो रुपए भाई अगली बार लगा लेना, कैश में कन्वर्ट नहीं होगा। अगली बार मैं उसे छह रुपए दूंगा, बोलूंगा बराबर हो गए, दो रुपए पिछले थे।
दो रुपए पिछले थे और छह अब ले लो, आठ रुपए की चाय है ना, आठ रुपए मिल गए। चाय वाला बोलेगा हाँ क्या कैश में कन्वर्ट हुआ वो? नहीं हुआ। तो प्रीपेड एक्सपेंस बहुत कम चांसेस होता है कि कैश में कन्वर्ट होता है। जब हम एडवांस किसी को खर्चे के लिए दे देते हैं तो वो एडजस्ट हो जाता है। वो क्या हो जाता है? एडजस्ट। इसलिए इसे यहाँ से हटा दिया गया। बाकी बैंक का बैलेंस ऑलरेडी कैश में है। अगर मैं करंट एसेट्स में बोलूं डेटर, भाई तीन चार महीने के लिए उधार नहीं दिया जाता, मैं बोलूं तो डेटर होगा तो बोलेंगे अगले महीने पैसे दे देना, दस दिन पंद्रह दिन का उधार चलता है ज्यादा ज्यादा। स्टॉक को हटाई दिया प्रीपेड को, बैंक ऑलरेडी कैश के टर्म्स में है, कैश कैश के टर्म्स में, शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट भी आपका कैश के टर्म्स में भी होता है। और कैश के टर्म्स में कैसे होता है शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट? क्योंकि दो, एक दो महीने के लिए करते हैं। इसके अंदर मार्केटेबल सिक्योरिटी भी आ सकता है जो कि कैश में ही होता है, ठीक है ना। तो ये कुछ एक फॉर्मूला यूज होगा। ये दोनों फॉर्मूला आपस में ना लिंकअप भी हो जाएँगे। इसका आइडियल रेशियो ना नॉर्मली वन इज टू वन है। ये दोनों फॉर्मूला लिंकअप भी हो सकते हैं। हम क्वेश्चन करेंगे धीरे धीरे, उसके बाद देखेंगे कितना चेंजेस आएगा और किस तरीके से किया जाएगा। पहले इस फॉर्मूले को देखो, इससे आप जितने मर्जी फॉर्मूले बना सकते हो। मैं डायरेक्टली आपके बुक के क्वेश्चन करना स्टार्ट करूँगा। यहाँ तक पहले फॉर्मूला समझने में कोई दिक्कत है तो बताओ। नहीं, एक तो क्वेश्चन पूछा जाता है जी रेशियो फाइंड करो। दूसरा क्वेश्चन इसके अंदर एक आता है जो कि एग्जामिनर का आजकल फेवरेट बन गया है, रीजन बताओ कि इससे चेंज क्या प्रभाव पड़ेगा हमारे रेशियो पे, क्या इंपैक्ट आएगा, बढ़ जाएगा, घट जाएगा या नो चेंज होगा। तो एक रीजन बेस, तो पहले हम नॉर्मल क्वेश्चन कर लेंगे, ये समझ में आ जाएगा ना, तो एक कॉन्सेप्ट करेंगे रीजन का, उससे पूरे रेशो का ही रीजन हम फाइंड कर सकते हैं, सिंपल से पॉइंट है बस, ठीक है ना। तो इसे फटाफट से नोट करिए, आपके पास सिर्फ पाँच मिनट है इसको नोट करने के लिए, फिर हम प्रैक्टिकल क्वेश्चन पे आएँगे, ठीक है ना। इसको नोट करिए पहले।